हेलो गाइस, स्वागत करता हूं आपको हमारा यूट्यूब चैनल Ishani Digital में। जैसे कि प्रीवियस वीडियो मैंने आप लोग को बताया था कि नेटवर्क क्या होते हैं, कंप्यूटर नेटवर्क कितने टाइप्स के होते हैं और क्या-क्या उसका यूज होता है। उसी प्रकार से नेटवर्क कंप्यूटर का नेटवर्क का क्लास को मैंने कंप्लीट करवाया और जो आज मैं आप लोग को करवाने जा रहा हूँ वो कंप्यूटर में इनपुट डिवाइसेस क्या होते हैं और output device क्या होते हैं और कौन-कौन से होते हैं, उसके बारे में आज हम डिटेल में आप लोग को बताएंगे कि इनपुट और output device कौन-कौन से होते हैं। तो अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और मैं आप लोग को बोलना चाहूँगा कि मैं आप लोग के लिए एक, अ, ब्लॉग्स बनाया हूँ जिसमें आपको कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन है, पर डे के हिसाब से हर डे 40 क्वेश्चन आप लोग को मिलेगा उसमें बनाने के लिए, और साथ ही साथ उसका आंसर भी नीचे में दिया हुआ है, बट आपको पहले प्रैक्टिस करना है बनाने के लिए। तो वो ब्लॉग्स का लिंक मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप वहाँ चेक कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें, साथ ही साथ नीचे कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट भी दें और वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर लास्ट तक देखें ताकि आप अच्छे से कंप्यूटर के इनपुट आउटपुट के बारे में जान सकेंगे। तो आइए चलते हैं कंप्यूटर की तरफ और वहाँ पे आज हम सीखेंगे कि input device क्या होते हैं और output device क्या होते हैं। और बोलना चाहूँगा कि ध्यान दीजिएगा कि जो ब्लॉग्स का जो लिंक मैं नीचे दिया हूँ उसे ज़रूर आप ध्यान से पढ़ें, क्योंकि उसमें बहुत से ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि आपको बहुत हेल्प करेंगे हर एक ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है उसमें। तो आइए चलते हैं कंप्यूटर की तरफ और वहाँ पे आज सीखते हैं। आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन के पास और, और यहाँ पे आज हम सीखेंगे कि कंप्यूटर में input device क्या होते हैं, output device क्या होते हैं और इसका क्या-क्या यूजेस होते हैं। तो आइए चलते हैं, क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आप देख रहे हो कि आपके सामने यहाँ पे एक डायग्राम बना हुआ है कंप्यूटर का, जिसमें आप देख रहे हो कि input device है। सबसे पहले क्या होता है, कोई भी चीज़ को हम इनपुट कराते हैं तो वो सीपीयू के अंदर जाता है और सीपीयू के अंदर जाने के बाद वो प्रोसेस करता है, प्रोसेस करने के बाद वो हमें आउटपुट रिजल्ट शो कराता है। तो ये ब्लॉक डायग्राम था आपका द कंप्यूटर के ब्लॉक डायग्राम, यानी basic component of a computer system block diagram, इसका डायग्राम दिया हुआ है। तो आप देख रहे होंगे सीपीयू लिखा हुआ ऊपर में, इधर में एएलयू कंट्रोल यूनिट और मेमोरी लिखा हुआ है। कहने वाले पूरा सीपीयू का चित्र है जो कि पहले इनपुट लेकर प्रोसेसिंग कराता है इतने चीज़ के थ्रू और फिर आउटपुट हमें रिजल्ट शो कराता है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं input device क्या होता है, यानी what is input device. Input device, input device वो डिवाइस होते हैं जिनके द्वारा हम अपने डाटा या निर्देशों को कंप्यूटर में इनपुट कराते हैं, यानी कोई भी चीज़ को हम इनपुट कराते हैं वो हमारा इनपुट डिवाइसेस के थ्रू होता है। कंप्यूटर में कई इनपुट डिवाइस होते हैं, ये डिवाइसेस कंप्यूटर के मस्तिष्क को निर्देशित करती है। कहने का मतलब है कि कंप्यूटर में बहुत तरह के इनपुट डिवाइस होते हैं जो कि उसके मस्तिष्क यानी ब्रेन को निर्देश देती है कि क्या करना है, कि वह क्या करे, क्या करना है। इनपुट डिवाइस कई रूप में उपलब्ध हैं तथा सभी के विशिष्ट उद्देश्य है, यानी कहने का मतलब उन, जो इनपुट डिवाइस है वो बहुत तरह के उपलब्ध होते हैं, पर हर चीज़ का काम अलग-अलग होता है।
टाइपिंग के लिए हमें हमारे पास कीबोर्ड होते हैं, यानी जो भी हम टाइप करते हैं उसके लिए हमें कीबोर्ड की ज़रूरत होता है। जो हमारा निर्देश को टाइप करता है, यानी जो भी हम टाइप करना चाहते हैं उस चीज़ को हम computer में कीबोर्ड के द्वारा टाइप करते हैं, वो हमारा इनपुट कहलाता है। input device वो डिवाइस हैं जो हमारे निर्देशों या आदेशों को computer को मस्तिष्क यानी सीपीयू तक पहुंचाता है, उसे हम इनपुट कहते हैं। कहने का मतलब computer input device उसको कहेंगे जो कि computer को एक निर्देश देता है। निर्देश करने का मतलब कि उसे इन्फॉर्म कराता है कि क्या करना है, उसे हम इनपुट कहते हैं। input device कई प्रकार के होते हैं। सबसे पहले देखिए क्या है input device में keyboard, mouse, joystick, track ball, light pen, touch screen, digital camera, scanner, digi digitize tablet, barcode reader, O M R, O C R, M I C R, A T M, ये सारे हमारे input devices हैं। कीबोर्ड भी आप जानते हैं कि कीबोर्ड भी input devices होते हैं, माउस तो input devices होते हैं, ये सारे कुछ। तो ये था input device के क्या होते हैं input device और उसका कितने प्रकार होते हैं। तो दोस्तों ये तो था input device के डिटेल्स। अब मैं आपको बता रहा हूँ वो है सीपीयू। सीपीयू क्या होता है और उसके कौन कौन से पार्ट्स होते हैं। सीपीयू का पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। याद कीजिएगा मैंने आपको पिछले लेसन में जब सीपीयू का क्लास ले रहा था तो उस टाइम मैंने आप लोगों को सीपीयू का पूरा डिटेल्स बताया था। मैं उस चीज़ को आज फिर से बता रहा हूँ, आपका रिवीजन हो जाएगा। तो क्या होता है, सीपीयू का पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। इसका, इसको हिंदी का नाम केंद्रीय संसाधन इकाई होता है। यानी सीपीयू का जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को हम इंग्लिश में कहते हैं, उसको अगर हिंदी में कहें तो केंद्रीय संसाधन इकाई होता है। यह computer का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है, अर्थात इसके बिना computer सिस्टम पूर्ण नहीं हो सकता। यह computer का सबसे मेन पार्ट्स होता है, इसके बिना computer पूरा नहीं होता। इसमें सभी डिवाइसेस जुड़े रहते हैं, जैसे कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर आदि, ये सारे कुछ इसमें कनेक्ट होता है। इसे computer के मस्तिष्क यानी माइंड भी कहा जाता है। कहने का मतलब computer का माइंड को हम सीपीयू को computer का माइंड भी कहते हैं। इसका मुख्य कार्य है प्रोग्राम को एक्सक्यूट करना और इसके अलावा सीपीयू computer के सभी भागों जैसे मेमोरी, input, output devices के कार्यों को नियंत्रित करता है, यानी सारे कार्य को वो कम नियंत्रित कंट्रोल करता है, उसको हम सीपीयू कहते हैं। सीपीयू के तीन भाग बांटा हुआ, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के तीन भागों में बांटा हुआ है। पहला जो है एएलयू, दूसरा आपका मेमोरी और तीसरा सीयू। यानी एएलयू, ये सारे के डिटेल्स मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या क्या होता है। एएलयू क्या होता है, अर्थमेटिक अर्थमेटिक्स लॉजिक यूनिट इसको कहते हैं। अर्थमेटिक एवं लॉजिक यूनिट को संक्षेप संक्षेप में एएलयू कहते हैं। यह यूनिट डाटा पर अंक गणितीय क्रियाएं जोड़ना, घटाना, गुना, भाग और तार्किक यानी लॉजिकल ऑपरेशन करती हैं। कहने का मतलब कि जो भी जोड़ घटाव गुना भाग है, यानी जो भी मैथमेटिकल्स काम होते हैं वो सारे कुछ हमारा ए एल यू करता है। ठीक है, दूसरा आपका है मेमोरी। मेमोरी क्या होता है? मेमोरी इनपुट input device के दो द्वारा प्राप्त निर्देशों को कंप्यूटर में स्टोर करके रखता है। यानी कहने का मतलब जो भी हमारे द्वारा या जो भी कंप्यूटर के द्वारा दिया हुआ है उसको आदेश होता है यानी निर्देश होता है वो स्टोर करके रखता है। कंप्यूटर का याददाश्त कभी कहाँ याददाश्त कभी कहा जाता है, यानी कहने का मतलब मेमोरी को हम लोग कंप्यूटर के याददाश्त भी कहते हैं। मानव में कुछ बातों को याद रखने के लिए मस्तिष्क होती है, उसी प्रकार से कंप्यूटर कंप्यूटर में मेमोरी होती है। जैसे इंसान के लिए दिमाग का होना ज़रूरी होता है, उसके लिए कंप्यूटर में मेमोरी का भी होना ज़रूरी होता है। यह मेमोरी सीपीयू के विभिन्न अंग हैं या एक संग्रह यानी स्टोरेज डिवाइस है, अतः इसे कंप्यूटर के मुख्य मेमोरी भी कहते हैं और आंतरिक मेमोरी भी होते हैं। यानी प्राइमरी और इसको प्राइमरी मेमोरी भी कर सकते हैं और इसको कंप्यूटर का मेन मेमोरी भी, इंटरनल मेमोरी, सारे कुछ इसमें मौजूद होते हैं। तो ये तो आपका मेमोरी था। कंप्यूटर का वह स्थान जहाँ सभी सूचनाओं या आंकड़ों को निर्देश स्टोर करके रखा जाता है मेमोरी कहलाता है। यानी जो भी मेमोरी यूनिट होता है कंप्यूटर का निर्देश और स्टोर करने के लिए जो भी आंकड़ा गुना जोड़ भी करते हैं हम उसमें स्टोर करते हैं वो मेमोरी कहलाता है। तीसरा नंबर पर आपका सी यू, सी यू यानी कंट्रोल यूनिट। इसका पूरा नाम होता है कंट्रोल यूनिट और सी you hardware की क्रियाओं को नियंत्रित व संचालित करता है। यानी कंट्रोल यूनिट कहने का मतलब है कि जो भी हार्डवेयर का पार्ट्स होते हैं कंप्यूटर में वो पार्ट्स को संचालित यानी चलाने के लिए और कंट्रोल करने के लिए कंट्रोल यूनिट का यूज़ किया जाता है। यह इनपुट आउटपुट क्रियाओं को कंट्रोल करता है, साथ ही मेमोरी और एएलयू के मध्य डाटा को आदान प्रदान करने का निर्देश यानी इन्फॉर्म भी देता है कि आप मेमोरी के अंदर और एएलयू के अंदर यानी अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट के अंदर निर्देश आदान प्रदान करने के लिए, भेजने के लिए भी उपयोग किया जाता है। यह प्रोग्राम को क्रियान्वित करने के लिए निर्देश को मेमोरी से प्राप्त करना तथा निर्देश को विद्युत संकेत इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के द्वारा परिवर्तित करने के लिए उचित डिवाइसेस तक पहुंचाता है। यानी पूरा का पूरा हार्डवेयर को कंट्रोल करने के लिए कह सकते हैं इसको, और हार्डवेयर पार्ट्स को यह बताता है। तो दोस्तों ये तो था आपका सीपीयू। सीपीयू के अंदर जो तीन पार्ट्स होते हैं एएलयू, सीयू और मेमोरी, ये तीनों के डिटेल्स। अगला जो हमारे पास नेक्स्ट जो है वो है आउटपुट, यानी लास्ट में जो है वो है आउटपुट। output device वह डिवाइस होते हैं जो यूज़र द्वारा इनपुट किए गए डेटा को रिजल्ट के रूप में प्रदान करते हैं। यानी यूज़र के द्वारा दिए हुए इनपुट को रिजल्ट के द्वारा दिखाने के लिए आउटपुट का यूज़ किया जाता है। output device के द्वारा कंप्यूटर में प्राप्त रिजल्टों को प्राप्त किया जाता है। इन परिणामों को प्राय डिस्प्ले डिवाइसेस या स्क्रीन या प्रिंटर के द्वारा यूज़र को प्रस्तुत किया जाता है। कहने का मतलब या तो हम डिस्प्ले द्वारा देख सकते हैं या फिर प्रिंटर के द्वारा जो हमें रिजल्ट प्राप्त होते हैं उसे हम output device कहते हैं।
मुख्य रूप से आउटपुट के रूप में प्राप्त सूचनाएँ या तो हम स्क्रीन पर देख सकते हैं या फिर प्रिंटर से पेज पे प्रिंट कर सकते हैं। यानी जो भी हमारे द्वारा इनपुट किया जाता है उसके बाद जो भी हमें आउटपुट मिलता है वह तो हमें डिस्प्ले पे मिलता है या फिर कोई प्रिंटर पेज पे मिलता है। अब उसका क्या क्या कौन कौन से प्रकार हैं output device के कौन कौन से पार्ट्स हैं देखते हैं। Monitor, printer, plotter, projector, sound speaker. ये हमारे output device के कुछ टाइप आपका पार्ट्स हैं कि जो जो output डिवाइसेस में आते हैं। मॉनिटर हो गया, प्रिंटर हो गया, प्लॉटर हो गया, आपका प्रोजेक्टर हो गया, साउंड स्पीकर, ये सारे output डिवाइसेस में आते हैं। दोस्तों मैं आपको एक डायग्राम दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे ये ब्लॉक डायग्राम ऑफ कंप्यूटर का है। देखिए सबसे पहले जैसे ऊपर का डायग्राम है मैंने आप लोग को दिखाया था कि पहले सबसे पहले कंप्यूटर में क्या होता है, इनपुट होता है। इनपुट होता है। इनपुट होने के बाद वो कंप्यूटर के सीपीयू के अंदर जाता है। सीपीयू के अंदर जाता है तो वो सीधे कंट्रोल यूनिट देखता है उसको, उसके बाद वो सीधे ट्रांसफ़र करता है अर्थमेटिक लॉजिकल में। अर्थमेटिक लॉजिकल के बाद वो मेमोरी में ट्रांसफ़र करता है। मेमोरी से फिर वापस से जाता है आउटपुट के द्वारा यहाँ पे आता है और फिर इस प्रकार से हमें रिजल्ट के द्वारा आउटपुट मिल जाता है। तो आप डायग्राम से समझ चुके होंगे कि कंप्यूटर में किस प्रकार से डेटा को स्टार्ट होता है, जो भी हम इनपुट देते हैं तो क्या प्रोसेस कैसे होता है और फिर हमें आउटपुट कैसे मिलता है। तो दोस्तों और यहाँ पर नीचे में देख लेते हैं थोड़ा सरल शब्दों में यानी समरी में देख लेते हैं क्या क्या है। पहला है क्या, input. Input device वही डिवाइस हैं जो हमारे निर्देश या आदेशों को कंप्यूटर के मस्तिष्क तक पहुंचाते हैं। यानी input device हम उसको कर सकते हैं जो भी हमारे द्वारा इनपुट किया हुआ वो कंप्यूटर को ब्रेन तक पहुंचाने में मदद करता है। Input device वो डिवाइस होते हैं जिनके द्वारा हम अपने डेटा या निर्देश को कंप्यूटर में इनपुट करा सकते हैं। तीसरा में क्या, output device वो डिवाइस होते हैं जो यूजर द्वारा इनपुट किए गए डेटा को रिजल्ट के रूप में प्रदान करता है, उसको हम आउटपुट कहते हैं। चार नंबर पे सीपीयू का पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। पाँच नंबर पे कंप्यूटर वह स्थान है जहाँ सभी सूचनाओं, आंकड़ों को निर्देश और स्टोर करके रखा जाता है, उसे मेमोरी कहलाता है। ए एल यू का पूरा नाम अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट होता है। सी यू का पूरा नाम कंट्रोल यूनिट होता है। तो दोस्तों आज के क्लास में मैंने आप लोगों को बताया कि कंप्यूटर्स में input device क्या होता है, output device क्या होते हैं, सीपीयू में ए एल यू क्या होता है, सी यू क्या होता है, एम यू क्या होता है, ये सारे कुछ के डिटेल्स मैंने आप लोग को बताया। और एक चीज़ बोलना चाहूँगा दोस्तों, आप लोग के लिए मैंने एक blog बनाया है जिसमें कंप्यूटर से रिलेटेड सारे क्वेश्चन आते हैं। हर डे फोर्टी क्वेश्चन आपको मिलेंगे उसमें। तो आप हमारे ब्लॉग्स का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा और आपको वीडियो में भी मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप देख कर क्लिक कर सकते हैं। केवल उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप हमारे ब्लॉग्स में चले जाएंगे, ठीक है ना। तो आप अच्छे से उस पर क्लिक कीजिएगा और कंप्यूटर से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वहाँ पे आप बजाइए, उसको आप याद कीजिए, नीचे आंसर भी उसका शो करेगा। बट आपको पहले प्रैक्टिस करना, उसके बाद ही आप आंसर पे ध्यान दीजिएगा। तो आशा करता हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आज की वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर ज़रूर करें और साथ ही नीचे कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट भी दें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ और सा लेसन लेकर जो आपको अच्छा लगे। तब तक के लिए thank you so much, धन्यवाद।